जय हिंद साथियों, तो आइए आज का सेगमेंट शुरू करते हैं। इसमें बहुत सारी पॉजिटिव न्यूज़ हैं जो इस हफ्ते की हैं और जो मुख्य बहुत ही सुखद न्यूज़ है वो है कि रेलवे को भी अब गति देंगी महिलाएं, तो उसी के बारे में देखते हैं। ये शिखा राठौर हैं, इकतीस साल की हैं, जबलपुर मध्य प्रदेश से। ये पहली महिला ड्राइवर को पायलट बनी है जो एक पैसेंजर ट्रेन को अहमदाबाद से राजकोट तक ले जाएंगी। और एक तरह से इन्होंने हिस्ट्री लिखा है अक्टूबर नाइन को, नौ अक्टूबर 2021 को, जब इन्होंने बोर्ड किया इंजन एक तरह से कोयम्बतूर राजकोट से राजकोट कोयम्बतूर राजकोट से स्पेशल ट्रेन थी, जो एक असिस्टेंट भी इनके थे, एक तरह से ये खुद असिस्टेंट लोको पायलट थी और इनका जो कॉलीग है लोको पायलट प्रदीप कुमार जे, ये भी इनके साथ था। तो इस तरह से इन्होंने इसको अहमदाबाद से राजकोट के बीच में चलाया और इन्होंने एक तरह से रेलवे में भी एक इतिहास लिखा, क्योंकि अब तक कोई महिला नहीं थी इस पद पर। तो ये है, ये एक पॉजिटिव खबर है। एक तो ये हो गई। अगर आप दूसरी देखेंगे तो ये नेशनल मेडिकल कमीशन है जो एनएमसी है, उसने ये कहा है कि जो इनकरेक्ट और डेरोगेटरी डिस्क्रिमिनेटरी इंफॉर्मेशन है एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी से। पहले तो आप देखेंगे जो एल और जो जी है, ले एल से होता है लेस्बियन, गे से जी से होता है गे, बी से बाइसेक्सुअल, टी से ट्रांसजेंडर और क्यू से क्वीर, और प्लस में और बहुत आते हैं। तो इस तरह से जो इस तरह की कम्युनिटी है उनका जो सिलेबस था उसमें जो उनके रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन थी वो गलत थी और कहीं ना कहीं उन उनसे रिलेटेड जो थिंग्स थी वो रॉन्ग इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा रही थी, जैसे उनकी वर्जिनिटी को लेकर और जो L G L G B T Q I A बहुत सारी इसमें ऐड होते जा रहे हैं। तो इस तरह का जो या होमोसेक्सुअलिटी से रिलेटेड था, तो ये इसके बारे में जो इनका सिलेबस था उसको सही कर रहे हैं। और एक तरह से जो जस्टिस आनंद वेंकटेशन थे उन्होंने भी मेंशन किया था, आ, उनका भी इसमें मेंशन है लास्ट मंथ कि आ, जो जजमेंट है और मेडिकल कोर्स का और जो इंडिया एक तरह से रीअफर्म है क्वीर फोबिया और डिस्क्रिमिनेशन से। क्वीर फोबिया होता है कि आ, पता नहीं ये आदमी कैसे होगा जो क्वीर है। क्वीर मीन्स होता है कि आ, जो ए, एक तरह से सेक्सुअलिटी है या उसके अंदर की जो सेक्स की जो आ, आप कह सकते हैं वो विशद या विशुद्ध रूप में है, वो क्वीर कैटेगरी में आता है। जैसे लेस्बियन होता है तो लेस्बियन जब लड़की लड़की आपस में आ, एक तरह से संयोग करती हैं तो उसमें लेस्बियन होती हैं। और जब आ, कोई व्यक्ति और दूसरा व्यक्ति रहे, पुरुष पुरुष, तो उसमें गे होता है। बाइसेक्सुअल में भी ईदर गर्ल नाइदर बॉय ऐसा हो सकता है। और ट्रांसजेंडर होते हैं जो आप देखते हैं किन्नर, तो क्वीर में ऐसा आता है कि इसमें कभी-कभी जानवर या और भी इस तरह का भी आ जाता है, मतलब आप इमेजिन नहीं करें उस वाली कैटेगरी में क्वीर आता है। फिर ऐसे और दो कैटेगरी हैं। और इसी के अलावा जो कम्युनिटी है इसने डिमांड भी किया था कि हमें हमारे साथ में इस तरह का व्यवहार बंद होना चाहिए और हमें भी एक तरह से फेयर चाहिए। अभी आपने देखा होगा केरल में जो मेट्रो स्टेशन था वहाँ पर इनके लिए कुछ सीटें रिजर्व की गई कि आप इसमें जॉब कर सकते हैं। एक्चुअल में प्रॉब्लम ये है कि इनको जो लेजिटिमेशन है सोसाइटी में मिलता नहीं, इसी की वजह से ये मांगते हैं और कभी-कभी ज़बरदस्ती भी मांगते हैं, आप नहीं देंगे फिर भी आपसे ज़ोर ज़बरदस्ती करेंगे। तो इसलिए इनको एक तरह से सोसाइटी का जो मुख्य धारा है उसमें भी इन एक दो, वैसे इनकी पॉपुलेशन भी ज़्यादा नहीं है, लेकिन इन्हें मानना होगा कि ये भी एग्जिस्ट करते हैं। तो इस और इसी से ये जो मांगते हैं या छीनते हैं आप कह सकते हैं, या ज़ोर ज़बरदस्ती से मांगते हैं, तो वो उस तरह की प्रवृत्ति बंद होगी, क्योंकि इनके पास में भी एक तरह से इकोनॉमी इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस होगा और सोसाइटी में इनका भी सोशल स्टेटस थोड़ा बढ़ेगा। और जो तीसरी खबर है उसमें एक आईपीएस अफसर हैं सुंदरा राज पी, आईजी हैं बस्तर रेंज के। इन्होंने एक तरह से एक प्रोग्राम और एक कैंपेन इनिशिएट किया है। इसमें क्या होगा, ये लोकल लैंग्वेज जो वहाँ की लोकल गोंडी लैंग्वेज है उसको ये एक तरह से बढ़ावा दे रहे हैं और इंगेज कर रहे हैं जो अपना डिपार्टमेंट है उसमें। जैसे मावा अलसाना, तो मावा अलसाना का गोंडी गोंडी में मीनिंग होता है मीट एंड डेलिबरेट, तो इस तरह से है। तो लोकल में जब बात करेंगे तो वो भी अपने आप को एक तरह से जुड़ा हुआ पाएंगे और इससे इंटीग्रिटी होगी और रिलेशन सही होगा जो लोकल हैं और सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, क्योंकि यहाँ पर जो बस्तर रीजन है यहाँ पे जो लाल सलाम कह सकते हैं या कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी, जो एक्सट्रीम कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी है माओ की, वो यहाँ पे काफ़ी प्रभावित है उससे, और यहाँ के लोग आए दिन कुछ ना कुछ घटना होता ही रहता है। और इसी के साथ में तीसरी खबर है, एक लड़की है, दस साल ज़्यादा एज नहीं है अभी इसकी, ये क्लास दस की स्टूडेंट है कर्नाटका से। इसने टॉप किया है अपना एग्ज़ाम बिना कोचिंग के, बिना आ, किसी आ, टीचर की मदद से, इसने सेल्फ स्टडी से ऐसा किया है। और ऐसा इसलिए क्योंकि किया क्योंकि ये एक लड़की है फार्मर की और एक तरह से गृहिणी की, तो इसके पास में इतना पैसा नहीं था कि ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर सके या अटेंड कर सके, तो इसकी वजह से फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट की वजह से ये पैंडेमिक में इसकी वजह से इन्होंने अपना तैयारी खुद किया और इनकी बहन थी, उन्होंने इनका थोड़ा मदद किया। और इसके साथ में इनके पास इतने भी पैसे नहीं थे कि ये एग्ज़ाम में बैठ सकें, तो इसके लिए इन्होंने एजुकेशन मिनिस्टर को और वहाँ पे जो लोकल लीडर्स थे उनको ईमेल किया और उनसे मदद की गुहार लगाई। तब जाके इन्होंने एजुकेशन इन्होंने मतलब एग्ज़ाम दिया और एग्ज़ाम देने के बाद में ये इन्होंने टॉप किया। तो आप देख सकते हैं ये इनकी विल. इसके साथ में अनुराधा खंडेलवाल हैं, ये बरेली की एक मतलब रहने वाली हैं और इन्होंने Anu can cook so can you नाम की एक संस्था बनाई है जो एक तरह से बनाती है और सेल करती है इनके स्पेशल स्पाइसेस, मतलब जो मसाले होते हैं, चाय होते हैं, और इससे ये स्पॉन्सर कर रही हैं एजुकेशन को, जो अनप्रिविलेज सिटीज़न हैं, चिल्ड्रेन हैं, जो एक तरह से झुग्गी बस्तियों में रहते हैं, जो एजुकेशन नहीं ले सकते या असमर्थ हैं, तो उनके लिए उन्होंने इन्होंने बारह बच्चों को, ऐसे बच्चों को एक तरह से लिया है, उनका ज़िम्मेदारी लिया है कि हम इन्हें पढ़ाएंगे, इन्हें फ़ीस देंगे, बुक्स देंगे, यूनिफॉर्म देंगे और साइकिल देंगे। तो इस तरह की बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है, क्योंकि आप बारह मतलब बारह घर को संवार रहे हैं और बारह घर एक तरह से एक दर्जन होते हैं, तो इतना ही बहुत है। और इसी के साथ में अगर हम अगली खबर देखें तो ये तेरक कुमेडु हैं, ये तमिलनाडु की हैं और ये वहाँ की जो लोकल पंचायत है उसमें पंचायत में ये यंगेस्ट, स्टेट की यंगेस्ट के अनु, ये ट्वेंटी वन ईयर ओल्ड हैं, मतलब इक्कीस साल में ये वहाँ की प्रेसिडेंट बनी है पंचायत की, और ये पूरे स्टेट में पहली बार है। और इनके जो फादर हैं वो भी पंचायत के प्रेसिडेंट हैं तीन बार। और इसके साथ में जो इलेक्शन कमीशन है उसने रिजर्व किया था जनरल वुमन के लिए एक तरह से आ, सीट, तो उसकी उसको भी उसकी वजह से भी इनको काफ़ी हेल्प हुआ। और इसी के साथ में अब इनका क्या काम है, ये एक तरह से सैनिटरी नैपकिन को जगह जगह दे रही हैं और इंक्रीज कर रही हैं जो बस का नंबर है। अगर मान लीजिए पहले पाँच बस थी तो अब ये कोशिश कर रही हैं कि दस हो जाए। और हेल्पिंग मतलब हेल्प कर रही हैं जो पर्सन है वहाँ के लोकल, उनको गवर्नमेंट की जो स्कीम्स हैं उनका फ़ायदा मिले, इस तरह की चीज़ें कर रही हैं। क्योंकि ये पढ़ी लिखी हैं और ये एक तरह से ज़्यादा इनके अंदर उत्साह है भी, नई उम्र है, नई उमंग है, तो इस तरह से ये आ, बहुत ही बेहद बहुत ही अच्छा साबित होगा। तो इसी के साथ में आगे और देखते हैं जो साइंटिस्ट हैं दिल्ली एग्रीकल्चर, जो इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट है, आपने अभी पूसा डिकम्पोजर नाम सुना होगा और जो केजरीवाल केजरीवाल डी केजरीवाल गवर्नमेंट है, ये भी प्रमोट कर रही है। और उससे क्या होगा कि पूसा डिकम्पोजर को आप चार टैबलेट पच्चीस लीटर के घोल में डालेंगे और फिर छिड़काव करेंगे जहाँ भी पराली पड़ी हुई है, क्योंकि पराली धान क्या होता है, आप मैं खुद एक तरह से एग्रीकल्चर बैकग्राउंड से आता हूँ, तो उसमें धान और गेहूँ में, गेहूँ को आप ऐसे काटते हैं जब गेहूँ बहुत ही अपने एज्ड में हो जाए, मतलब गेहूँ को आप अगर दस दिन बाद भी काटेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं रहता है, मतलब वो आ, उसमें जितना वो सूख जाए उतना ही अच्छा है। लेकिन धान क्या होता है, धान का जो डंठल होता है या जो उसका रॉ होता है वो ग्रीन ही रहता है, वो हरा ही रहता है, क्योंकि हमें गेहूँ के लिए आ, आ, किसानों को खेत तैयार करना रहता है, खाली करना रहता है, इसके लिए जल्दी से धान की फसल काट लेते हैं। और ऐसा माना जाता है कि धान को अगर आप आ, मतलब अधपका भी काट लेंगे तब भी वो कोई नुकसान नहीं रहेगा, वो बाद में सूख के उसमें चावल बन जाएगा अंदर। तो इस तरह से, और गेहूँ को आप जितना वो सूख जाए उतना ही अच्छा है, मतलब उसमें घुन नहीं लगेगा, उसमें बाद में वो सेफ रहेगा, तो इस तरह से रहता है। तो यहाँ पर अगर पराली पराली अगर जलेगी तो वो सुलगता रहता है, क्योंकि हरा रहता है, हरा चीज़ रहता है तो वो देर तक जलता है, और जो सूखा है वो जल्दी से जल जाता है, उसमें धुआँ भी नहीं निकलता है। हरे वाले में ज़्यादा धुआँ निकलता है क्योंकि वो सुलगता रहता है बार बार। तो इसकी वजह से क्या हुआ है कि ये जो दिल्ली के इंडियन एग्रीकल्चरल रिसर्च है, इंस्टीट्यूट है, इनके साइंटिस्ट ने डेवलप किया है कैप्सूल। वो एक तरह से जो बर्निंग कॉप्स है उसको ख़त्म करेगी। इसका प्राइस सिर्फ और सिर्फ पाँच रुपये है और ये इजी टू यूज़ है। और इससे क्या होगा कि जो पोल्यूशन है वो बहुत ही कम होगा या ना के बराबर होगा, पराली जलेगी नहीं। और इसके साथ में जो दिल्ली के कंस्ट्रक्शन साइट है या इंडोर पोल्यूशन है, इंडोर पोल्यूशन की कोई बात नहीं करता, इंडोर पोल्यूशन भी बहुत बड़ा एक मेजर कॉज है पोल्यूशन में। और बहुत तरह तरह के हैं, आप सिर्फ किसानों को ही दोष नहीं दे सकते कि पराली है। रोज़ दिल्ली में बहुत नए वाहन आते हैं, ऑड इवन फार्मूला ठीक है, लेकिन लोगों को अपना गाड़ी से जाने के बजाय मेट्रो यूज़ करें, जो सार्वजनिक यातायात के साधन हैं उन्हें यूज़ करें, तो इससे हम एक तरह से बच सकते हैं अननेसेसरी पोल्यूशन इमिट करने से। अब इसके बाद में अगली जो पॉजिटिव न्यूज़ है, ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। इसमें क्या हुआ है कि ये पहले का तरह का ऑपरेशन था इंडिया में, जो दिल्ली में डॉक्टर हैं उन्होंने रीयूज़ किया है एक लीवर को, और लीवर ऐसे व्यक्ति का था, एक महिला थी, वो एक तरह से आ, एक उनको ब्रेन एक तरह से ब्रेन उनका डैमेज हुआ और उनकी डेथ हो गई थी। चौवालीस ईयर की ओल्ड वुमन थी और उनको हाइपरटेंशन और सीज़र की बीमारी थी और वो ब्रेन डेड डिक्लेयर कर गई थी क्योंकि उनके ब्रेन से ब्लीडिंग हो रही थी और वो उनको मृत घोषित कर दिया गया था। इसके बाद में उनके जो घर वाले थे उन्होंने सोचा कि हम इनका जो लीवर है, हार्ट है, किडनी है, कॉर्नियाज है, इसको हम डोनेट करेंगे, किसी अन्य की जान बच जाएगी जैसे। तो ये ट्रांसप्लांट किया गया तिरपन साल के एक व्यक्ति में और ये एक तरह से जो लिवर फेलियर से सफ़र कर रहे थे, तो ये सक्सेसफुल रहा और एक तरह से ये इसने एक दरवाज़ा भी खोला है कि हाँ आर्गन ट्रांसप्लांट के क्षेत्र में ये इस तरह की पहली घटना थी। तो अब इससे और भी आगे इस तरह के पॉजिटिव चीज़ें होती रहेंगी। तो ये बहुत बहुत धन्यवाद आपको, इसमें बहुत सारी पॉजिटिव खबरें सुनने को मिली। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।